नमस्कार, मैं हूं शुभे और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में एनडीए का हिस्सा और वीआईपी प्रमुख मुकेश सहनी अब यूपी में बीजेपी को पूरी चुनौती देने को तैयार हैं। महज सात साल में Bihar की राजनीति में अपनी अलग पहचान बनाने वाले मुकेश सहनी ने अब उत्तर प्रदेश में अपने पांव पसारने की तैयारी पूरी कर ली है। आपको बता दें कि 25 जुलाई एक ऐसी तारीख थी जिस दिन पूरी तैयारी उनकी तरफ से की गई थी। फूलन देवी का शहादत दिवस मनाना चाहते थे सहनी, ना तो वो अपने कार्यक्रम में सफल हो पाए और ना ही उत्तर प्रदेश में उन्हें एंट्री ही मिल पाई। अब उसका गुस्सा उन्होंने patna में आकर निकाला, कई तरह की बातें मीडिया के सामने उन्होंने आकर कही और अब पूरी चुनौती देने को तैयार हैं सहनी। योगी आदित्यनाथ से आर पार की लड़ाई लड़ेंगे। क्या तैयारी है, क्या प्लानिंग है आगामी उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर मुकेश सहनी की, आपको पूरी जानकारी विस्तार से देते हैं। Bihar में भाजपा के सहयोगी और एनडीए सरकार का हिस्सा वीआईपी नेता मुकेश सहनी उत्तर प्रदेश में योगी सरकार को चुनौती देने की तैयारी में हैं। Bihar के बाद यूपी में अपने पांव जमाने में जुटे सहनी फिलहाल एक सौ पैंसठ नेताओं को प्रभारी बनाकर यूपी भेजने की तैयारी में हैं। खुद सहनी 15 अगस्त को लखनऊ में मीडिया सम्मेलन करना चाहते हैं। महज सात साल में Bihar की राजनीति में अपनी पहचान बनाने वाले सहनी अब उत्तर प्रदेश में पार्टी विस्तार की कवायद में जुटे हैं। पिछले महीने पूर्व सांसद और निषाद नेता फूलन देवी की पुण्यतिथि पर सहनी यूपी के 18 प्रमंडलों में फूलन की प्रतिमा लगाने वाराणसी पहुंचे थे, लेकिन ना तो सहनी ने प्रतिमा लगाई और ना ही वो अपने कार्यक्रम में सफल हो पाए और ना ही वाराणसी में प्रवेश ही कर पाए। सहनी इस बात को भूले नहीं हैं। अब वो 18 प्रतिमाओं पर रोक का जवाब पचास हजार प्रतिमा से देने की तैयारी में है। विकासशील इंसान पार्टी सुप्रीमो मुकेश सहनी ने कहा है कि फूलन देवी की पचास हजार प्रतिमाएं बनवा रहे हैं जो यूपी में घर घर में लगाई जाएगी। इसके साथ ही लाखों लॉकेट भी पार्टी बनवा रही है जिसमें फूलन देवी की फोटो होगी। ये लॉकेट युवाओं में बांटे जाएंगे और इस बहाने फूलन देवी के संदेश को घर घर तक पहुंचाया जाएगा। सहनी ने बताया कि अगले महीने वीआईपी के एक सौ पैंसठ नेता प्रभारी बनकर दो पहिया वाहन से उत्तर प्रदेश जाएंगे, जहां वो चार महीने समय बिताएंगे और संगठन को मजबूत करने के साथ योगी की नीतियों की खामियों से लोगों को अवगत कराएंगे। खुद सहनी का पंद्रह अगस्त को लखनऊ जाने का कार्यक्रम है। लखनऊ में मीडिया सम्मेलन करेंगे और चुनावी रणनीति को लेकर मीडिया से बात करेंगे। इस दौरान निषाद समुदाय से जुड़े कई राजनीतिक और गैर राजनीतिक संगठन वीआईपी में शामिल भी होंगे। सहनी यूपी में एक सौ सीटों पर प्रत्याशी उतारने की तैयारी में हैं। उन्होंने कहा कि चुनाव को लेकर पार्टी अपना काम कर रही है और निश्चित रूप से यूपी में पार्टी बड़ी जीत दर्ज करेगी। तो बता दें कि वीआईपी प्रमुख मुकेश सहनी पूरी तरीके से तैयार हैं योगी सरकार को चुनौती देने के लिए। उनकी तरफ से तैयारियां की गई है। जब उन्होंने फूलन देवी की मूर्तियां बनवाई, उन्हें स्थापित नहीं कर पाए, यहां तक कि वाराणसी में उनके एंट्री पर रोक लगा दी गई, उनके कार्यकर्ताओं को नजरबंद कर दिया गया और ये टीस उन्हें लगातार सता रही है। अब उन्होंने ऐलान कर दिया है कि पंद्रह हजार तो क्या, मैं पचास हजार मूर्तियां बनवा रहा हूं। इतना ही नहीं, लॉकेट बनवाए जाएंगे, युवाओं में उन लॉकेटों का वितरण किया जाएगा जिसमें फूलन देवी की तस्वीर होगी। इसके अलावा एक सौ पैंसठ कार्यकर्ताओं को तैयार किया जाएगा, प्रभारी बनाकर वहां भेजा जाएगा। दो पहिए वाहन से वो वाराणसी जाएंगे। पंद्रह अगस्त को खुद मीडिया सम्मेलन किया जाएगा मुकेश सहनी की तरफ से और एक सौ पैंसठ सीटों पर सहनी अपने प्रत्याशियों को उतारेंगे। अब ऐसी पूरी तैयारी, यानी कि आर पार की लड़ाई लड़ने के लिए मुकेश सहनी पूरी तरह से तैयार हैं। योगी आदित्यनाथ की नीतियों में जो खामियां हैं उसे दिखाने की कोशिश उनकी तरफ से की जाएगी, यानी कि हर वो जोर आजमाइश, हर वो तरीका वो अपनाएंगे ताकि उत्तर प्रदेश की रणभूमि में उतरकर वो जीत हासिल कर सके। अब देखना यह होगा कि एक बार फिर से उनकी प्लानिंग तो पूरी है, लेकिन क्या ये प्लानिंग सफल हो पाती है या नहीं। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।